आज मैं बनाने जा रहे हूँ ये वेज चाउमीन आप इसे वेज नूडल्स भी कह सकते हैं ये बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आती है और आज हम इसे बिलकुल मार्किट जैसा बनाने वाले हैं जैसे मार्किट में मिलती है ना चाउमीन देखिए देखते ही आ र सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो चलिए इस इंट्रेस्टिंग सी रेसेपी को शुरू करते हैं तो यहां सबसे पहले हमें पतीले में पानी गरम करने चड़ा दिया है जिसमें हम अपने नूडल्स को बॉइल करेंगे तो यह तो आप उसको पहले बॉइल कर लीजे अगर आप पैकेट वाले नूडल्स यूज कर रहे हैं तो आप उसको पहले अच्छे से बॉइल कर लीजे तो यहां पर मैं नूडल्स को बॉइल कर लेती हूं अच्छे से मिला देंगे एक बार इने पानी में डालके और इसमें मिला हो जाएं तो यहां पर यह देखिए जो है वह पानी में इसना से ऊपर आ गए हैं इसका मतलब है कि नूडल अज़्े से गल गए हैं अब हम गैस को आफ करदेंगे यह देखिए इस तरह से नूडल हमें अच्छे से गले हुई दिखाई दे रहे हैं इससे ज़्यादा हमें इसे नेगलाना है तो गया इसको आफ करके इसे हम स्ट्रेइन कर लेंगे इसी स्ट्रेइनर में तो यहाँ पर देखे मैंने इसे स्ट्रेइन कर लिया है और सारा पानी इसका निकाल दिया है इसमें मिल को एक कड़ाई चड़ा दिये मैंने यहां पर मैंने बड़ी कड़ाई लिये तो यहां पर जब कड़ाई एकदम धुवादार गरम हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे दो पड़े चम्मच जितना तेल और यहां पर तेल को हमें बिल्कुल होट गरम करना है जब तक यह बिल् सबजियां ले लिए हैं जिसमें पत्ता गोबी, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज ये लिया है तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे गाजर और उसके बाद इसमें डाल देंगे प्याज शिमला मिर्च और पत्ता गोबी हम इसमें बाद में डालेंगे बस गाजर और पत्ता प्याज को हमें एक मिनट के लिए सौटे करना है हमें इसमें इसको जादा नहीं पकाना है जादा नगलाने से सब्जियों का क्रेंच जो है वो खतम हो जाता है तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे जैसे ही उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पत्ता गोबी और इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च पत्ता गोबी और शिमला मिर्च को डालने के बाद अच्छे से एक मिनट तक हम इसको फ्राइ कर लेंगे ध्यान रहे कि हमें इसमें सबजियों को जादा नहीं गलाना है जैसे ही सबजियां थोड़ी सी फ्राइ हो जाएं तब उसके बाद हम इसमें अपनी सॉस मिला देंगे तो एक मिनट के लिए यहाँ पे हम सारी सबजियों को फ्राइ कर लेंगे यह देखिए इस तरह से फ्लेम को हमें throughout the process एकदम हाई रखना है low medium flame पे से ना बनाए हाई flame पे ही इसे बनाए तो इसके बाद इसमें डाल देंगे sauce तो सबसे पहले इसमें डाल देंगे मैंने जएड चिली sauce एक रीड़ चमच के आजबास उसके बाद हम इसमें डाल देंगे soya sauce दो चमच के आसपास आप अपनी चाओमिन के quantity की recording थोड़ा कम्या जादा कर सकते हैं उसके बाद हम इसमें डाल देंगे विनेगर दो बड़े चमच के आसपास उसके बाद हम इसमें डाल देंगे काली मिर्ची का पाउडर एक चौथा ही चमच या स्वात के अनुसार डाल सकते हैं आप उसके बाद इन सारी चीजों को मिलाने करदेंगे सबजियों में आप चाहिए तो इसमें टमैटो केचप नहीं डाले है इसके बाद इसमें Doodles ये देखिए नूडल्स को इस तरह से ये अच्छे से बॉइल हो गयते हैं हमारे नूडल्स यहाँ पर आज मैं नूडल्स जो हैं थोड़े से ज़्यादा quantity में बना रही हूँ क्योंकि आज हम जो डिनर है वो चौमीन का ही करने वाले हैं यहाँ पर मैंने नूडल्स जोड़े से ज़्यादा quantity में लिया है तो नूडल्स जालने के बाद हम इसमें डाल देंगे नमक तेश के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे नमक यहाँ पर आप जहां से डालें क्योंकि हमने जितनी सॉस मिलाई है इसमें उसमें भी नमक होता है तो नमक टेश के अकॉर्डिंग डाल देंगे उसके बाद इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पर चौमीन मेरी थोड़ सी जादा है कॉंटर टी में इसलिए मिक्स करने हमें थोड़ सी प्राब्लम हो रही है अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे की तो सारी सॉस है वो हमारी चौमीन में मिक्स हो जाएं यह देखिए यहां पे मैंने mix कर लिया है अच्छे से और अच्छे से इसको high flame पे ही fry होने देंगे यहां पे हमें flame को low नहीं र Kommiss करते से में भी हमें इसे flame को high रहो है यहां पे toss कर लेंगे इसे आप चाहें तो toss कर सकते हैं या इसे इस तरह से mix कर सकते हैं तो यहां पर यह देखिए अच्छे से एकदम आ रहा है ना देखके मूँ में पानी एकदम मार्किट जैसी चौमिन हमारी बनके रेडी हो गई है यह देखिए इस तरह से चौमिन बन गई है अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन या हरे प्यास का हरा प्यास है तो आप उसको बारी काट के डाल सकते हैं यहाँ पर में पस हरा धनिया है तो यहाँ पर मैं हरा धनिया डाल रही हूँ आप चाहें तो इसमें हरे प्यास का हरा इससा भी डाल सकते हैं वो भी इसमें बहुत अच्छा लगता है तो अच्छे से mix कर लेंगे एक बार और ये हमारी चौमीन बनके ready हो गई है तब हम gas को बन कर देंगे और इसको serve कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे serve कर लिया है तो अगर आपको आज की मेरी चौमीन की recipe पसंद आई हो तो please मेरी वीडियो को like करें मेरे चैनल को subscribe करें और साथ में जो bell icon है उसे भी प्रेस कर दें Thank you